तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमसे क्या पूछा गया है, What are amphoteric oxide. तो यहाँ पे जो amphoteric oxide होते हैं वो यहाँ पे क्या होते हैं, और हमें यहाँ पे दो एग्जाम्पल बताने किसके, amphoteric oxides के। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं amphoteric oxide होते क्या है। Those oxide which act as both basic and acidic oxide. वो ऑक्साइड जो यहाँ पे दोनों नेचर को शो करते हैं, बेसिक ऑक्साइड को भी और एसिडिक ऑक्साइड को भी, उसी को यहाँ पे क्या बोला गया है, amphoteric oxides बोला गया है। अगर मैं यहाँ पे एग्जांपल की बात करूँ तो हमारा एक एल्यूमिनियम ऑक्साइड हो गया और एक यहाँ पे जिंक ऑक्साइड हो गया, दोनों ही यहाँ पे बेसिक और यहाँ पे एसिडिक oxides की प्रॉपर्टी को शो करते हैं। तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड का जो फॉर्मूला होता है वो यहाँ पे क्या होता है, ए एल ओ होता है, और जिंक ऑक्साइड का यहाँ पे क्या होता है, जेड एन ओ। होप आपको इस आंसर का यहाँ पे समझ में आ गया होगा। जो amphoteric oxide होता है वो यहाँ पे दोनों प्रॉपर्टीज को शो करते हैं, वो यहाँ पे बेसिक ऑक्साइड को भी शो करते हैं और एसिडिक ऑक्साइड को भी यहाँ पे शो करते हैं। होप आपको इसका आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।